चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं तमाम बड़ी खबरों के साथ। नेपाल में यति एयरलाइंस का प्लेन क्रैश रविवार सुबह हो गया है और राहत और बचाव कार्य में जुटे लोगों ने 68 शव बरामद कर लिए हैं, जबकि 4 लोग लापता हैं। नेपाली आर्मी के प्रवक्ता कृष्ण प्रसाद भंडारी ने सोमवार को कहा कि उन्हें घटना स्थल से अभी तक कोई भी जिंदा नहीं मिला है। वहीं आज 4 लापता लोगों को ढूंढने के लिए फिर से सर्च अभियान शुरू हो गया है। तो प्लेन काठमांडू से लगभग 200 किलोमीटर दूर पोखरा एयरपोर्ट पर लैंडिंग से सिर्फ 10 सेकंड पहले पहाड़ से जा टकराया और नदी में जा गिरा। प्लेन ATR 72 में 68 यात्री और 4 क्रू मेंबर सवार थे। 68 शव बरामद कर लिए गए, जबकि 4 लोग लापता हैं। इनकी तलाश में स्थानीय प्रशासन ने नदी में गोताखोरों को भी उतारा था, लेकिन सफलता नहीं मिली। अंधेरा होने पर कल सर्च ऑपरेशन रोक दिया गया था। वहीं विमान हादसे में मरने वालों के शवों को आवश्यक प्रक्रिया पूरी करने के बाद आज उनके परिजनों को सौंप दिया जाएगा।